दोस्तों, आज की इस video में आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ कि hi translate app कैसे use करते हैं। दोस्तों, अगर आप लोग भी hi translate app को use करना चाहते हैं लेकिन आप लोगों को नहीं पता है कि hi translate एप्लीकेशन को प्रॉपर कैसे use किया जाता है, तो फिर आप इस video को शुरू से लेकर लास्ट तक पूरा देख लीजिए। इस video को देखने के बाद आपको पता चलेगा कि hi translate app कैसे use करते हैं। तो गाइस चलिए फिर video को स्टार्ट कर लेते हैं। video में आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम जान लीजिए। मेरा नाम है सोनू कुशवाहा और आप सभी लोगों का हमारे इस टेक टेक्निकल एस के चैनल में फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फिर चलिए शुरू करते हैं आज की video. फ्रेंड्स, सबसे पहले प्ले स्टोर से आप लोगों को hi translate एप्लीकेशन को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना होगा। इस एप्लीकेशन की लिंक भी आप लोगों को video के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप लोग इस एप्लीकेशन को अपने फ़ोन में डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। इस एप्लीकेशन को जब आप लोग ओपन करेंगे तो इस एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है वो आप लोगों को कुछ इस तरीके से लोड होता हुआ नज़र आएगा। यहाँ आप लोगों को थोड़ा वेट करना होगा और इसके बाद मिलता है स्टार्ट का बटन, यहाँ आप लोग क्लिक कर दीजिए। गैस इसकी कुछ परमिशन है, वो परमिशन आप लोग को अलाउ करनी होगी और इसके बाद जाइए बैक। और गाइस फिर से आप लोग यहाँ पे जो है मिलता है स्टार्ट, यहाँ क्लिक कीजिए। और गाइस यहाँ पे ये जो है यहाँ पे एक डेमो दिखा रहा है, तो इस तरीके से आप लोग इस ऐप को use करेंगे। गाइस यहाँ पे मैं जाता हूँ, इसको बैक करूँगा यहाँ मैं इसको, और इसको मैं बैक करूँगा। अब ये टर्न ऑन असेबल्डी यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा और इसकी जो परमिशन है वो मैं परमिशन यहाँ पे दे दूँगा। ये यहाँ पे ये ऑन है यहाँ पे, और डाउनलोड सर्विस पे जाऊँगा और ये देख सकते हैं hi translate, इसको ऑन करूँगा और अलाउ करके मैं यहाँ पे परमिशन दे देता हूँ। तो गाइस यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे ये जो परमिशन यहाँ पे मिल चुकी है इसको, और जाएंगे बैक और ये आप लोग का एक बबल यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएगा। अब हो गाइस यहाँ पे आप लोग को ये जो है मिल जाता है लैंग्वेज सेलेक्ट करने के लिए। यहाँ से आप लोग जो है किस चीज़ को ट्रांसलेट करना चाहते हैं, यहाँ से ये आप लोग जो इस एप्लीकेशन का use करके किसी भी चीज़ को जो है इंग्लिश से हिंदी में और हिंदी को इंग्लिश में ट्रांसलेट कर सकते हैं, और कोई भी लैंग्वेज होती है उसको आप लोग अपनी लैंग्वेज में ट्रांसलेट करके पढ़ सकते हैं। अब गाइस यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने आगे हिंदी कर लिया, पीछे इंग्लिश, तो मैं आगे इंग्लिश कर लेता हूँ। यहाँ पे एरो दिख रहा है, यहाँ मैं क्लिक कर दूंगा। गाइस आपकी जो भी लैंग्वेज है यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप जो है सारी की सारी जो लैंग्वेज है वो आपकी आ जाएंगी और आप लोग किस लैंग्वेज को ट्रांसलेट करना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लीजिए। मैं इंग्लिश को सिलेक्ट करूँगा। अब यहाँ पे आप लोग अपनी लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए। तो गाइस ये मैंने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। अब गाइस यहाँ पे मैं जाऊँगा बैक, और बैक जाने के बाद गाइस यहाँ पे मैं आप लोग को दिखाता हूँ, मैं कोई भी आर्टिकल ओपन करूँगा। जैसे मैं यहाँ पे जाता हूँ गूगल पे और यहाँ पे मैं कोई भी आर्टिकल होता है मैं यहाँ पे आप लोग को दिखाता हूँ। जैसे सारी जो है इंग्लिश में यहाँ पे दिखाई पड़ रही हैं, तो मुझे इंग्लिश यहाँ पे नहीं आती है तो यहाँ पे मैं इसको जो है पढ़ नहीं पा रहा हूँ। तो ये जो बबल मिल रहा है यहाँ पे बबल को आप लोग यहाँ पे छोड़ेंगे तो ये बबल जो है यहाँ पे हिंदी में कर देगा। तो अब आप लोग यहाँ पे समझ में आ गया है कि ये चीज़ हिंदी में क्या है, ठीक है। तो इसी तरीके से आप लोग कोई भी आर्टिकल वगैरह होता है और कोई भी आप लोग के पास कोई मेल वगैरह आती है तो आप लोग उसको जो है इंग्लिश में, इंग्लिश से हिंदी में पढ़ सकते हैं। जो भी उसकी लैंग्वेज होती है उसको आप लोग इंग्लिश से जो है हिंदी में पढ़ सकते हैं। तो गाइस मैं क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं और यहाँ आप लोग नीचे आएंगे और यहाँ मैं इसको जो है क्लिक करूँगा, देख सकते हैं ये मैं इंग्लिश में जो है इंग्लिश है, ये मैं सारी की सारी इस चीज़ को मैं हिंदी में इसको पढ़ सकता हूँ, ठीक है गाइस, ये देख सकते हैं। अब गाइस इस ऐप को आप व्हाट्सएप पे भी यूज़ कर सकते हैं। आप लोग जैसे व्हाट्सएप पे किसी से बात करते हैं, जैसे मान लीजिए मैं आप लोग को दिखाता हूँ, जैसे मैं व्हाट्सएप पे कोई आता है, मेरा कोई फ्रेंड होता है, जैसे उसने मुझे भेजा, मैं आप लोग को दिखाता हूँ, वो भेजा हेलो, इस तरीके से उस, उसने भेजा, जैसे मुझे हेलो how are you, वो इस तरीके से भेजेगा, ठीक है, how are you. तो इस तरीके से मैं आप लोग को दिखाता हूँ, वो ने उसने भेजा how are you. तो ये मुझे इसका इंग्लिश नहीं आता है तो मैं इसको जो है क्लिक करूँगा, नमस्ते कैसे हो तुम, कैसे हो कैसे हो, ठीक है। अब इसको अगर आप लोग को हिंदी में, सॉरी इंग्लिश में ही आप लोग को इंग्लिश तो नहीं आती है तो आप लोग को इसको इंग्लिश में ही जवाब देना चाहते हैं, लेकिन आप चाहते हैं कि मैं हिंदी में लिखूं और ये ऑटोमेटिकली इंग्लिश में हो जाए, तो आप लोग अपने हिंदी में लिखते जाइए, मैं ठीक हूँ लिख देता हूँ मैं यहाँ पे, मैं ठीक हूँ, ठीक है। तो ये मैं यहाँ पे इसको क्लिक करूँगा और ये इंग्लिश में कर लेगा, ठीक है। ये देख सकते हैं बहुत ही कमाल का ये जो hi translate है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब मैं गाइस आप लोग को दिखाता हूँ, यहाँ मैं इसको जो है क्लिक करूँगा, अब यहाँ मिलता है आप लोगों को ग्लोबल ट्रांसलेट। तो गाइस यहाँ पे मैं जैसे कोई भी आप लोग के पास कोई पैराग्राफ होता है, मैं आप लोग को एक बार दिखा देता हूँ। मेरे पास कोई पैराग्राफ है और मैं कोई दूसरा ओपन करता हूँ पैराग्राफ, तो यहाँ मैं नीचे आता हूँ और कोई भी पैराग्राफ मैं यहाँ पे ओपन करूँगा। ये पैराग्राफ है, ये टोटली इंग्लिश में है पैराग्राफ, तो मैं इसको हिंदी में पढ़ना चाहता हूँ। तो आप लोग इस जो ये बबल आ रहा है यहाँ पे आप लोग क्लिक कर दीजिए, ग्लोबल ट्रांसलेट पे आप लोग क्लिक कीजिए, ऑटोमेटिकली स्कैन करेगा और ये हिंदी में कर देगा। अब आप इसको हिंदी में पढ़ते जाइए, ठीक है गाइस। तो ये इसका आप लोग यूज़ कर सकते हैं। और ये आप लोग देख सकते हैं फ़ोटो ट्रांसलेट होता है, आ, कोई भी चीज़ होती है जो इंग्लिश में लिखी होती है तो आप लोग उसको जो है हिंदी में पढ़ सकते हैं, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे मैं फ़ोटो ट्रांसलेट पे क्लिक करूँगा और इसको अलाउ करके परमिशन दूंगा। और ये देखो यहाँ पे ये कुछ लिखा हुआ है, यहाँ मैं सेलेक्ट करूँगा, कैमरे से फ़ोटो खींचूंगा और ये देख सकते हैं, यहाँ पे ये लोडिंग होगी, इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसलेट कर लिया है, ठीक है गाइस।
देख सकते हैं इसने जो है।
तो इस तरीके से आप इस ऐप का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग क्लिक करेंगे तो ये इसकी जो है कीवर्ड वगैरह ये जो भी आप लोगों ने यहाँ पे किए होंगे वो आप लोग यहाँ पे सारा कुछ यहाँ पे दिखा दिया जाएगा। अब गाइस यहाँ पे ये आप लोग यहाँ पे जो इस पे जो है क्लिक करेंगे यहाँ पे इस वाले आइकन पे, तो ये आप लोग यहाँ पे लैंग्वेज सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे ये आप लोग कुछ भी यहाँ पे आप लोग लिखेंगे तो उसका वो ये हिंदी में ट्रांसलेट करेगा, ठीक है। तो यहाँ से आप लोग कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे मैं यहाँ पे यह यहाँ मैं कर लेता हूँ इंग्लिश, तो यहाँ पे मैं हिंदी करूँगा तो मैं लिखता हूँ और क्या कर रहे हो, तो इसने मैंने यहाँ पे ये लिखा और राइट करूँगा तो ये देख सकते हैं नीचे इसने हिंदी में कर लिया है, ठीक है। तो ये आप लोग यहाँ पे कुछ भी लिख के आप लोग यहाँ से जो है कर सकते हैं और यहाँ से आप लोग कॉपी कर सकते हैं, यहाँ से ऑडियो चालू कर सकते हैं।
And what else are you up to?
और यहाँ माइक पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग कुछ भी बोल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे बोलता हूँ, अभी ये माइक में चालू करूँगा तो ये हमारा ऑडियो बंद हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पे माइक पे कुछ भी बोल के उसको भी ट्रांसलेट कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग को ये जो है ये ट्रांसलेट मिल जाता है और ये सेटिंग वगैरह यहाँ पे देखने के लिए मिल जाती है, इसको ऑफलाइन मोड में भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो गाइस इसके बहुत सारे फीचर हैं, तो मैंने आप लोगों को hi translate के बेसिक बेसिक फीचर के बारे में जानकारियाँ दे दी हैं। गाइस अगर आप लोग को कुछ और जानना है तो कमेंट सेक्शन में मुझे पूछ लेना, मैं आप लोगों को रिप्लाई दे दूंगा। तो गाइस यही फिलहाल के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट video में, तब तक अपना ख्याल रखना, टेक केयर, बाय।